हेलो दोस्तों, नमस्कार। agriculture study center में आप सभी का स्वागत है। Bsc agriculture से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहें। आज इस वीडियो में BSc agriculture six semester farm management production and resource economics के महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं। ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। इससे पहले के वीडियो अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो जाकर उन्हें भी देख लीजिएगा। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न लिए गए हैं, तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन है, औसत लागत किस प्रकार ज्ञात करते हैं? तो औसत लागत बराबर कुल लागत प्लस कुल उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औसत परिवर्ती लागत किस प्रकार ज्ञात करते हैं? तो औसत परिवर्ती लागत बराबर कुल परिवर्ती लागत प्लस कुल उत्पादन होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉस्ट सी किस प्रकार ज्ञात करते हैं? तो कॉस्ट सी बराबर कॉस्ट बी प्लस पारिवारिक श्रम का अंकलित मूल्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, औसत स्थिर लागत का आकार कैसा होता है? तो आयताकार अतिपरिवलय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमांत लागत का आकार कैसा होता है? तो यह यू आकार का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाभांश कर लाभांश का कर सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो एफ ए वाकर ने किया था। F A Walker is correct answer हो जाएगा। जनसंख्या को डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी किसने प्रतिपादित की? तो सी ब्लेकर ने की थी। C Bleeker is correct answer हो जाएगा। पूर्ण रोजगार की स्थिति देखी गई है तो रिसेशन में देखी गई है। रिसेशन इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काल्पनिक मांग निर्भर करती है तो ब्याज दर पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिद्धांत में उपभोग की औसत प्रकृति स्थिर रहती है? तो जे एस दसेनवेरी सिद्धांत में रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम नियंत्रित बाजार कराजिया कॉटन मार्केट किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो ये अठारह सौ छियासी में स्थापित किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। विश्व मानक दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मानक दिवस चौदह अक्टूबर को मनाया जाता है।
भारत में सहकारी ऋण समिति कानून कब पारित किया गया? तो 1904 में पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम भूमि बंधक बैंक कब और कहाँ स्थापित किया गया था? तो 1920 में पंजाब में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकल खिड़की पद्धति किसके द्वारा प्रस्तुत की गई? तो मोहन केड़ा के द्वारा प्रस्तुत की गई थी। Mohan Keda is correct answer हो जाएगा। ड्यूरेबल असेट की बुक वैल्यू का अर्थ है तो लागत मूल्य, लागत पर मूल्य का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेबिट इक्वलिटी अनुपात क्या होता है? तो रिफंड लायबिलिटीज नेट वर्थ होता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्म की इक्विटी वैल्यू ज्ञात की जाती है तो बैलेंस शीट द्वारा ज्ञात की जाती है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अर्थव्यवस्था जिसमें संसाधनों के आवंटन का निर्धारण मूल्य रचना के आधार पर किया जाता है उसे कहते हैं तो बाजार अर्थव्यवस्था कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस स्थिति में ह्रासमान प्रतिफलों का नियम देरी से लागू होता है? तो इस तकनीकी उन्नत होने पर, दूसरा है किसान की दक्षता में वृद्धि होने पर, तीसरा है आगतों की प्रारंभिक मात्राओं के अवशोषित प्रभाव होने पर। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉजिकल ऑर्डरिंग थ्योरी किसने प्रतिपादित की थी? तो हिक, हिक्स ने की थी। हिक्स इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। वैल्यू एडेड टैक्स क्या होता है? तो यह अप्रत्यक्ष कर होता है, अप्रत्यक्ष कर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपभोक्ता व्यवहार की न्यू आर्टिकल व्यू थ्योरी किसने प्रतिपादित की थी? तो लेन के स्टीयर ने की थी, लेन के स्टीयर ने की थी। Very important question. Next question है, कौन सी व्यवस्था में राज्य और किसान के बीच बिचौलिया नहीं थे? तो रैयतवारी में नहीं थे, रैयतवारी में नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विपणन एवं निरीक्षण निदेशालय कहाँ स्थित है? तो यह फरीदाबाद में स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जब कार्यशील स्थिर एवं कुल अनुपात एक से कम हो तब उपक्रम क्या होगा? तो लाभ होता है। नेक्स्ट है, कृषि में फंड की आवश्यकता के समय पता किस की सहायता से लगाया जाता है? तो कैश फ्लो के द्वारा लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक एच डी आई में स्केल होता है तो जीरो से एक होता है, जीरो से एक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्तीय घाटे का अर्थ है तो राजस्व से ज़्यादा खर्च होने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वार्षिक राष्ट्रीय आय किसके द्वारा ज्ञात की जाती है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा ज्ञात की जाती है, सी एस ओ के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीमांत उत्पादन किस प्रकार ज्ञात करते हैं? तो सीमांत उत्पादन बराबर होता है कुल उत्पादन में अंतर बटे कुल उपयुक्त आगात में अंतर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्पादन की लोच किस प्रकार ज्ञात करते हैं? तो उत्पादन की लोच बराबर होता है सीमांत उत्पादन बटे औसत उत्पादन होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुल लागत किस प्रकार ज्ञात करते हैं? तो कुल लागत बराबर कुल स्थिर लागत प्लस कुल परिवर्ती लागत होता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।